असलामों अलेकुम दोस्तों मैं हूं मुहमा स्लमान और आप देख रहे हैं ट्रेंडिया और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि 32 बीट के प्रोसेसर और 64 बीट के प्रोसेसर क्या होते हैं क्या डिफ्रेंस है और आपको कौन सा यूज करना चाहिए तो आज हम लोग फुल के इस्तेमाल करते हैं किसी भी अप्लिकेशन के इस्तेमाल करते हैं या फिर कोई गेम खिलते हैं तो उसमें ऐसा होता है कि आपको जो कुछ स्पीड की जरूरत पड़ती है वरना वह जो प्रोसेस को एकदम बिल्कुल से खरा रखती है उसे बंद नहीं होने देती है लेकिन द्रिक्ति प्रोसेसर का काम यहां कि उस एप्लिकेशन को स्पीड में दोरा थिया वरना अगर प्रोसेसर स्पीड सूक्राशन शहरा नहीं बिल्कुल और आपके सिस्टम को अच्छे से वर्ट करने के लिए जरूरी है कि आपका उप्रेटिस स्प्रोसेसर होना चाहिए अग क्या है 32-bit processor के बारे में अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले मैं बता दू कि यह एक पूराना प्रोसेसर है 32-bit प्रोसेसर में आप एक बार में 32-bit डेटा को जो है अक्सेस कर सकते हैं अब दोस्तों यहां पर 32-bit जो डेटा है वो एक तरह से सिर्फ मानने के लिए है लेकिन एक तरह से वहां पर जो काम होती है वह होती है तो इस्टू पावर 32-bit यानि कि दो को जीतना बार गुना करेंगे बतीस बार अगर आप दो को बतीस बार गुना करेंगे और जीतना वैलू निकल के आएगा लगभख चार बिलियन के आसपास तो आप एक बार में उत 64-bit डेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं और यहां पर भी सेम चीज है उसका जो डेटा है वह प्रोसेस होता है टू तू दपावर 64 में जो की काफी अच्छा है आपको यह प्रोसेसर 32-bit के मुकाबले काफी नया है और आजकल जादे-दर डिवाइस में 64-bit के प्रोसेसर यूज किये जाते हैं अब बात करते हैं सपोर्ट की कि आपको 32-bit में किसका कैसा सपोर्ट मिलता है तो चलिए सबसे पहले आपको शारुबभाई बताएंगे 32-bit प्रोसेसर के सपोर्ट की बात करें तो ऐसे तो अगर आप पुराने कंप्यूटर में देखेंगे तो जादतर कंप् लेकिन अगर आपके पास RAM है 2-3GB से जादा यानि कि अगर आपके पास 4GB का RAM है तब आपका जो प्रोसेसर है वहां पे लिमिटेड हो जाता है चार जीवी के RAM में 32-bit का प्रोसेसर सही से वर्क नहीं करेगा क्यूंकि वहां पे जो RAM है 4GB कभी इस्तेमाल नहीं होगा वहां प अप्लिकेशन और 32-bit के OS भी आप 32-bit के प्रोसेसर में 64-bit के अप्लिकेशन रन कर सकते हैं तो आप 64-bit के प्रोसेसर के सपोर्ट की बात करें तो वहां पे आपको RAM का फुल सपोर्ट मिलता है मतलब आपको किसी भी तरह का रिस्रिक्शन नहीं है कि आप 10GB तक 12GB तक 100GB तक ही 32-bit प्रोसेसर मिलते हैं 32-bit प्रोसेसर का मैनुफेक्शरिंग तो शायद 2005 के आज पास ही बंद हो गया था लेकिन अभी भी बहुत सारे सेलर्स हैं जो प्रोसेसर को बेशते रहते हैं लेकिन अब कंप्यूटर में 32-bit प्रोसेसर लेना मेरे हिसाब से नहीं लगता कि अब ल लेना चाहते हैं जो कि वीडियो वगरा देखने हैं और आसानी से वर्क शोटे मुटे काम करने तब 32-bit आप ले सकते क्योंकि वह सब कम दाम में आपको मिलना एंगे लेकिन आपको कंसीडर करना चाहिए 64-bit क्योंकि आपको 64-bit में जाधे राम का सपोर्ट मिलता है और 64-bit म मुल्टी टास्किंग और हेवी टास्क बहुत ही अच्छे से कर सकता है जो कि 32-bit प्रोसेसर नहीं कर सकता है तो अब बात करते हैं फोन के सपोर्ट में फोन की बात करें तो आपको जितने भी Android वर्जन है सब में 32-bit का सपोर्ट मिल जाता है लेकिन आपको 64-bit का सपोर्ट सि अब में आपको 32-bit के प्रोसेसर मिलते थे लेकिन यहां पर जैसे लॉलीपॉप का इंट्रोडक्शन हुआ तो Android भी 64-bit में आने लगी अब दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अगर आपके पास 64-bit का प्रोसेसर है तो वहां पे आप जो है ओस चाहिए आप के पास 64-bit का प्रोसेसर है तो आपके अप्लिकेशन सॉफ्टियर सबकुष 64-bit का ही होना चाहिए हाला कि दोस्तों 32-bit के CPU में 64-bit की OS सपोर्ट नहीं होती 32-bit के अप्लिकेशन सपोर्ट नहीं होते लेकिन 64-bit के CPU में 32-bit के OS और application सबकुछ सपोर्ट करता है तो यहां पर बत तो आपको मिलने वाली आपको 4G स्मार्टफोन होने का कुई फायदा नहीं है तो सेम 64bit के साथ भी यह है यह वहां पर बारे बता है प्रोसेसर का क्या है तो आपके गारी को दो एक चक्का घूमता है तब जागे भागती है अब यहाँ पर बड़ा चक्का ले लेंगे और गा पावला में एयर प्रेसर से स्लो चलेगा और चक्का छोटा ले लेंगे बॉड़ी रहेगी तो इसमें भी प्रॉब्लम है कि आपका जो गारी फिर भी स्लो चलेगा वहां पर सब कुछ आप वीडियो देखते हैं तो आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं कि आप सिक्स्री फोर बीट की प्रोसेसर में अप्रेड करें अगर हैं या मल्टी टास्किंग करना चाहते हैं तो वहां पर आपको 64-bit में अप्रेड करने की ज़रूरत है जी बिल्कुल यहां पर आपका बच्ट बहुत ज़्याद अपर चाहिए अगर आप जो है श्रीट करना चाहिए इसमें अच्छी मिलना हैं लेकिन अगर आपका बज़िट ज्यादा है 5000 से ज्यादा स्मार्टफोन में और 15000 से ज़्यादा है कंप्यूटर में लैपटोप्स में तब आप जो है वहां पे आ आपका because अब जो है 32-bit processor बनते नहीं है और नहीं उसके उसके हिसाब से कोई 32-bit का अप्लिकेशन भी नहीं बनते बहुत ही कम हो गए है तो अब जादे तर डिवलप्मेंट 64-bit के लिए ही हो रहा है तो फिर सब उमीद करते हैं कि आपको 64-bit 32-bit के बारे में जो भी कि अब जाए हो चुका होगा तो थैंक यू गाइज इप आवर वीडियो दिन प्लीज लाइक शेर अंग कमेंट तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो पर लाइक सब्सक्राइब करें थैंक य।